Hello friends, welcome to my channel Megha's health and beauty corner. Pregnancy में पोषक तत्वों से भरपूर खाना खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे माँ और शिशु दोनों ही स्वस्थ रहते हैं। माना जाता है कि गर्भावस्था में नारियल पानी पीना बहुत ही लाभकारी होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्रेगनेंसी में नारियल पानी किस समय और कितना पीना चाहिए? नारियल पानी को महिलाओं के लिए बहुत ही सेहतमंद माना जाता है, इसलिए हर महिला के मन में यह सवाल रहता है कि प्रेगनेंसी में नारियल पानी पीना चाहिए या नहीं। नारियल पानी में ढेरों पोषक तत्व होते हैं, लेकिन फिर भी गर्भावस्था में नारियल पानी का सेवन करने से पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि प्रेगनेंसी में पानी पीना चाहिए या नहीं और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको हरे नारियल या फिर पीले नारियल में से किस नारियल का पानी ज़्यादा अच्छा रहता है। हरे नारियल के पानी को आपका सेवन करना है। पीले नारियल का पानी पीने से आपको कब्ज की समस्या हो सकती है। चलिए अब बात करते हैं गर्भावस्था में नारियल पानी पीने के क्या क्या फ़ायदे हैं। गर्भावस्था में नारियल पानी पीने के बहुत सारे लाभ हैं क्योंकि इसमें chloride, electrolyte, calcium, magnesium, vitamin की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। बहुत सारी रिसर्च से सामने आया है कि गर्भावस्था के दौरान नारियल पानी पीने से आपकी जो इम्यूनिटी है और किडनी का जो काम करने का तरीका होता है उसमें सुधार आता है और आपको यूरिन इन्फेक्शन से भी बचाव होता है। ये ब्लड प्रेशर को भी कम करने में मदद करता है। जिन महिलाओं को पूरी प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर होने की संभावनाएं होती है या फिर जिनको पूरी प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर रहता है, अगर वो नारियल पानी का सेवन करती हैं तो उनके ब्लड प्रेशर में कमी आती है और जो एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर है उनका रहता है। यूरिन इन्फेक्शन के खतरे को बहुत कम कर देता है नारियल का पानी, क्योंकि शरीर में जितनी भी गर्मी होती है उसको थोड़ा सा कम करने के लिए नारियल पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। नारियल पानी प्रेगनेंसी में सीने में जो जलन होती है, जिसको एसिडिटी हम लोग कहते हैं, प्रेगनेंसी के दौरान अपच और एसिडिटी की समस्या महिलाओं में बहुत अधिक हो जाती है, तो उस समस्या से भी राहत दिलाता है नारियल पानी। प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में मॉर्निंग सिकनेस की समस्या और थकान रहने की जो प्रॉब्लम है महिलाओं में बहुत अधिक होती है, तो इस प्रॉब्लम से भी छुटकारा दिलाता है नारियल पानी, बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। गर्भावस्था में कब्ज होने एक आम समस्या है, लेकिन नारियल पानी के सेवन से इससे बचा जा सकता है। नारियल पानी कब्ज होने की समस्या में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको इसके लिए केवल हरे नारियल के पानी का ही सेवन करना है।
नारियल पानी में कैलोरी ना के बराबर होती है और ये ओमेगा 3 फैटी एसिड से एवं फाइबर से युक्त होता है, जिससे प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं का वजन भी नियंत्रित रहता है, क्योंकि वजन का अधिक बढ़ जाने के कारण भी आपकी नॉर्मल डिलीवरी के जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। वजन आपका ठीक रहेगा तो आपका बच्चा भी पेट में स्वस्थ रहता है, तो उसके लिए भी नारियल पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि प्रेगनेंसी में नारियल पानी आपको कब और किस महीने से पीना है। पहली तिमाही से ही नारियल पानी का सेवन सुरक्षित रहता है। इस समय नारियल पानी का सेवन करने से मॉर्निंग सिकनेस और थकान से राहत मिलती है और यही वो समय होता है जब बच्चे के दिमाग का भी विकास होता है। ऐसे में पोषक आहार लेना जरूरी होता है। नारियल पानी में सभी जरूरी पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसे सुबह खाली पेट भी आप पी सकते हैं। इससे आपके जो बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट है वो भी बिल्कुल अच्छे से होगा। अब हम बात करते हैं कि गर्भावस्था में नारियल पानी कितनी मात्रा में पीना चाहिए। प्रतिदिन एक गिलास नारियल पानी पिया जा सकता है। इससे ज़्यादा मात्रा में सेवन हानिकारक हो सकता है। नारियल पानी की यह मात्रा एक गर्भवती महिला के लिए उचित होती है और इसमें ज़रूरी सभी तत्व होते हैं जो एक दिन के लिए ज़रूरी होते हैं। तो नारियल पानी को प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में लेना बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। वैसे तो गर्भावस्था में नारियल पानी पीना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, लेकिन फिर भी इसकी सीमित मात्रा में ही सेवन करें। किसी भी खाद्य पदार्थ का अधिक सेवन करना उचित नहीं माना जाता है। तो आज हमने जो ये नारियल पानी के, तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियोस का अपडेट भी मिलता रहे। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching Megha's Health and Beauty Corner. Thank you.